नमस्कार, आज हम gobi के मसालेदार स्वादिष्ट परोंठे बनाएंगे। Gobhi ke parathe सबको ही बहुत पसंद आते हैं। इसे नाश्ते में ऑफिस भी लेके जा सकते हैं। इसको बनाने के लिए हम एक बड़े बर्तन में आटा डाल देंगे, तेल या घी डालेंगे, एक चौथाई छोटी चम्मच नमक डालकर मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक डो तैयार करेंगे। आटे का डो ना ज़्यादा नरम होना चाहिए और ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए। अगर नरम होगा तो पराठा हमारा फट जाएगा, अगर हार्ड होगा तो किनारों से स्टफिंग बाहर आ जाएगी। हमें सॉफ्ट डो तैयार करना है। डो बनकर तैयार हो गया है, ना ज़्यादा नरम है ना ज़्यादा हार्ड है। हाथों में थोड़ा सा तेल लेके आटे के ऊपर लगाकर इसको 25 से 30 मिनट ढककर रेस्ट देंगे। ऐसा करने से आटा हमारा अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाता है। gobi ली है, gobi को मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया है, फूलों में काट लिया है। 2 से 3 बार इनको धोकर इसका सारा पानी निकालकर अच्छी तरह से सुखा दिया है। एक ग्रेटर लेंगे, ना ज़्यादा बड़ी साइज होना चाहिए और ना ही छोटा होना चाहिए। एक फूल लेंगे और उसको अच्छी तरह से चारों तरफ से कद्दूकस कर लेंगे। आप बड़े फूल भी ले सकते हैं और चारों तरफ से कद्दूकस कर सकते हैं। देखिए मैंने फूल को कद्दूकस किया है, इसकी स्टॉक को नहीं ग्रेट करेंगे। सारे फूल इसी तरह से ग्रेट कर लेंगे। हम इसको चेक करते हैं कि इसमें कोई मोटा पीस तो नहीं रह गया है, उसको हम स्टफिंग से अलग कर देंगे। अगर मोटा रह जाएगा तो हमारा पराठा फट जाएगा। एक बाउल लेंगे, डाल देंगे कद्दूकस की हुई gobi, प्याज डालेंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो उसको स्किप कर सकते हैं। भुना हुआ साबुत धनिया उसको थोड़ा सा हाथों से मसल देंगे। ऐसा करने से इसका स्वाद बढ़ जाता है। हरी मिर्ची डाल देंगे, जीरा पाउडर, आप भुना हुआ साबुत जीरा भी डाल सकते हैं। धनिया पाउडर डाल देंगे, कद्दूकस किया हुआ अदरक, काली मिर्च, गरम मसाला, अमचूर। अगर आपके पास अमचूर नहीं है तो आप इसमें अनारदाना भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी कसूरी मेथी ली है, इसको हाथों से क्रश करके डाल देंगे, स्वाद और फ्लेवर आ जाएगा। धनिया, अजवाइन डाल देंगे, अजवाइन को भी हाथ से क्रश कर देंगे। अजवाइन डालने से पराठे का स्वाद भी बढ़ जाता है, डाइजेस्ट अच्छी तरह से हो जाता है। लाल मिर्ची, इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। नमक नहीं डालेंगे, अगर नमक डालेंगे तो ये पानी छोड़ देगा, जिससे हमारे परोंठे नहीं बनेंगे। परोंठे की स्टफिंग रेडी हो गई है, इसको साइड में रख देंगे। 25 से 30 मिनट आटे को फिर से लेंगे, हाथों में थोड़ा सा तेल लगाकर इसको 5 मिनट तक फिर से गूंथ लेंगे। ऐसा करने से इसमें लचक आ जाती है और पराठे बहुत स्वाद बनते हैं। चलिए आटा रेडी हो गया है। अब हम गुथे हुए आटे से थोड़ा सा आटा लेंगे और उसका गोल पेड़ा बना लेंगे। आप परोंठे का साइज अपने स्वाद अनुसार या पसंद का ले सकते हैं, मोटा या पतला आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। परोंठा बनाने से पहले हमने इसमें नमक डाल दिया है, क्योंकि नमक हमने पहले नहीं डाला था। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। एक बॉल लेंगे और उसको सूखे आटे से लपेटकर हाथों की सहायता से पतला करते जाएंगे किनारों से और बीच में से हम इसको मोटा ही रखेंगे। छोटी सी लोई बनकर तैयार हो गई है। हम स्टफिंग लेंगे, दो से तीन चम्मच स्टफिंग को बीच में डाल देंगे और हल्के हाथों से अंदर की तरफ दबाते हुए और बाहर से किनारों को जोड़ते हुए इसको अच्छी तरह से गोल आकार दे देंगे। बीच में से इसको मोटा ही रखा हुआ है ताकि जो स्टफिंग है वो बाहर ना निकले। हमारी स्टफिंग अच्छी तरह से लोई में चली गई है और किनारों को लेते हुए प्लेट्स डालकर इसको बंद कर देंगे, हल्का सा दबा देंगे ताकि हमारी स्टफिंग बाहर ना निकले। सूखा आटा लेंगे दोबारा से और इसको फिर से हाथों से हल्का दबा देंगे। ऐसा करने से स्टफिंग एक जैसी फैल जाएगी। सबसे पहले हम बाहर से अंदर की तरफ किनारों को बेलेंगे ताकि स्टफिंग बाहर नहीं आती है और हल्के हाथों से पूरे परांठों को बेल देंगे। परांठा रोटी से थोड़ा सा मोटा होता है। चलिए अब हम इसको पकाते हैं। तवा हमारा अच्छी तरह से गर्म हो गया है। परांठे को उठाकर तवे पर डाल देंगे। मीडियम हाई हीट पर एक से दो मिनट नीचे की साइड पकाकर इसको पलट देंगे। दोनों साइड्स को हम आधा पकाएंगे। देखिए चटके आ गए हैं। अब इसको घी या तेल लगा देंगे और इसको पलट देंगे। इस साइड भी हम घी या तेल लगा देंगे। इसको स्पैचुला की सहायता से हल्का दबाते जाएंगे ताकि ये अंदर की साइड से भी अच्छी तरह से पक जाए और बाहर से भी पक जाए। दोनों तरफ हल्के हल्के गोल्डन चटके आ गए हैं। परांठा हमारा अच्छी तरह से क्रिस्पी हो गया है। आप अपने स्वाद अनुसार परांठे को कम या ज़्यादा क्रिस्प कर सकते हैं। इसको प्लेट में रख दिया है। स्टफिंग थोड़ी सी सौगी हो गई थी, इसमें पानी हो गया था। इसमें आप आटा या बेसन डालकर दोबारा से इसको पका सकते हैं। हमारा परांठा फटेगा नहीं क्योंकि उसमें मॉइस्चर खत्म हो जाएगा। अब मैं दूसरे तरीके से बना रही हूँ। फिर से हमने रोटी को बेला, उसके अंदर स्टफिंग डालकर चारों तरफ से रोटी के किनारों को उठाते हुए बंद कर दिया और हल्के हाथों से दबाकर उसको बेलन की सहायता से बेल लिया। परांठे को हमने हमेशा हल्का दबाव डालते हुए ही बेलना है। इसको पकाते हैं। परांठे को तवे पर डाल देंगे। आधा पक इसको चेंज कर देंगे। आधा पक जाएगा तो उसके बाद ही हम इस पे तेल या घी लगाएंगे। परांठे पर चटके आ गए हैं। स्पैचुला की सहायता से दबाते हुए इसको पकाएंगे। परांठे पककर तैयार हो गए हैं। तवे से हटा दिया है। gobhi ke parathe बनकर तैयार हो गए हैं। चलिए खाइए, आनंद लीजिए। आप इसे बटर के साथ, चटनी के साथ, अचार के साथ खा सकते हैं और दही के साथ भी खा सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आप इसे लंच बॉक्स में भी लेकर जा सकते हैं। धन्यवाद।